बारिश का दौर शुरू होते ही नदी नालों के समीप हादसों का दौर भी शुरू हो गया है। जी हां, गुरुवार को सागर जिले के रहली थाना क्षेत्र अंतर्गत दिहार नदी पर बने डैम के समीप से भी एक ऐसी ही तस्वीर सामने आई। यहां पैर फिसलने से एक व्यक्ति नदी में डूब गया। तत्काल ही मौके पर पहुंची एसडीआरएफ टीम ने रेस्क्यू किया और करीब 3 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद पानी में डूबे व्यक्ति का शव बरामद किया गया। बताया जा रहा है कि 35 वर्षीय युवक मवेशी चराने के लिए दिहार नदी पर बने डैम के समीप गया था। यहां पैर फिसलने से वह नदी में डूब गया। अब आपके शहर सागर में Chhatrapati Shivaji super speciality hospital and trauma centre 24 घंटे आपातकालीन सुविधा उपलब्ध। समस्त बीमारियों से संबंधित विशेषज्ञों द्वारा परामर्श एवं ऑपरेशन। तो पता याद रखें, medical college road, Dwarka Vihar चौराहा, सागर, मध्य प्रदेश। जानकारी के मुताबिक बड़गान निवासी कृष्ण कुमार पिता विशंबर सिंह दांगी उम्र 35 वर्ष हर रोज की तरह अपने मवेशियों को नदी के समीप ढूंढ रहा था। इसी दौरान वह दिहार नदी पर बने डैम के समीप से गुजरा और पैर फिसलने से वह सीधा नदी में जा गिरा। आसपास मौजूद लोगों ने इसकी सूचना रहली थाना पुलिस को दी, जहां मौके पर पहुंची पुलिस टीम ने एसडीआरएफ टीम की मदद से रेस्क्यू शुरू किया और करीब 3 घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद 35 वर्षीय युवक का शव बाहर निकाला गया। फिलहाल इस पूरे मामले में पुलिस ने पंचनामा कार्रवाई कर सबको पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और इस पूरे मामले की जांच शुरू कर दी है।
इसका कृष्ण कुमार दांगी नाम है। ये ग्राम बड़गान का रहने वाला है। ये उस नदी पार कर रहा था जो पार करते समय डूब गया था। एसडीआरएफ टीम से निकाला गया है।
मिल गया है।
मिल गया।
उम्र कितनी थी इसकी?
इसकी 34 साल उम्र है।
क्या पैर फिसल गया, क्या हुआ?
ये पार करते समय डूब गया है।
रहली से Ashu Dubey, Sagar express news. Amreen higher secondary school कक्षा नर्सरी से 12वीं तक अंग्रेजी व हिंदी माध्यम सभी कक्षाओं में फ्री एडमिशन सुविधा एवं संस्कृत बोर्ड से भी फॉर्म भरें तो आज ही रजिस्ट्रेशन कराएं। पता खुरई रोड, भागोदय अस्पताल के पास, सागर। फर्स्ट किराए शोरूम, यहां आएं और पाएं ऑनलाइन ऑफर्स के साथ बच्चों के दैनिक उपयोग की एक्सक्लूसिव प्रोडक्ट्स की संपूर्ण श्रृंखला। हमारा पता है HDFC bank के पास, जबलपुर रोड, मकरौनिया।